फटाक खबर सिर्फ 30 सेकंड में। डाउनलोड कीजिए तक ऐप।
पीसीसी चीफ govind singh dotasara अपने दो दिवसीय मारवाड़ के दौरे के लिए बाड़मेर पहुंचे हैं। इसी दौरान बाड़मेर के कल्याणपुर में पीसीसी चीफ govind singh dotasara का कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने जमकर स्वागत किया और जैसे ही पचपदरा पहुंचे वहीं पर कांग्रेस के कार्यकर्ता दर्जनों की तादाद में स्वागत करने के लिए इंतजार कर रहे थे। लेकिन इसी बीच भाजपा युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने govind singh dotasara को काले झंडे बता दिए और इसी बीच गाड़ियों पर जैसे ही पचपदरा पहुंची और काले झंडे देखे तो govind singh dotasara वहां नहीं रुके और इस दौरान करीब एक मिनट तक युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने डोटासरा का जमकर विरोध किया, काले झंडे दिखाए और ये नारे लगाए कि REET का पेपर कहाँ मिलेगा। और आप अपने विजुअल स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से पुलिस खदेड़ रही है। ऐसा बताया जाता है कि करीब तीन चार मिनट बाद में आधा दर्जन से ज़्यादा बीजेपी के युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं को पुलिस ने जबरन गाड़ी में बिठाया और इस दौरान जमकर विरोध प्रदर्शन हुआ। लेकिन वहां पर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का पीसीसी चीफ डोटासरा का स्वागत नहीं कर पाए और वहीं से सीधे बायतू के लिए रवाना हो गए। पीसीसी चीफ डोटासरा इन दिनों संगठन की गतिविधियों के लिए जो आवासीय शिविर चल रहे हैं उसी में भाग लेने के लिए आज जोधपुर से बाड़मेर पहुंचे थे। बाड़मेर के अंदर जिला मुख्यालय पर कल एक शिविर स्टार्ट हुआ है, आवासीय शिविर, जहां पर 2023 विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर बीजेपी के कार्यकर्ताओं और नेताओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा है और उसी में भाग लेने के लिए पीसीसी चीफ डोटासरा बाड़मेर कुछ ही देर बाद पहुंचने वाले हैं। लेकिन जिस तरीके से पहले बीकानेर और उसके बाद अब बाड़मेर, लगातार REET मामले को लेकर और जो टिप्पणी विवाद है उसको लेकर पीसीसी चीफ डोटासरा को घेरने की तैयारी में बीजेपी है और जगह-जगह पर जहां पर भी डोटासरा जाते हैं वहीं पर इसी तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है। दिनेश बोरा, बाड़मेर, Rajasthan Tak.